करवाचोद की कथा से एक सीख हमेशा मिली है और वो सीख आप भी अपनी जिन्दगी में जरूर उतार में करवाचोद की कथा में आता है भाई बहन को भोजन कराने के लिए बुलाते हैं पढ़ी ना कथा और भाई जब भोजन करने बैटे तो बेहन को आवाज लगई आजाजी जी जी भोजन करले दिधी आओ भोजन करो आपने आज मेरा भृजन नहींदेखोंगी तब तक मैं ब्रत नहीं छोड़ सकत। चंद्रमा देख लूँगी, अर्ग देदूँगी, फूजन कर लूँगी, तब मैं ब्रत छोड़ कर फिर भोजन कर लूँगी भाई भोजन की थाली से उठे भोजन की धाली से भाई उठे समने विचार कर लिया एक काम करो जी जी भोजन नहीं कर रही है दूर जाकर वाँ आग लगाओ टेकरी के ऊपर आग लगाना एक चलनी इत्ती बड़ी ले जाओ वो चलनी को दिखाना आग में मैं जी जी से कह दूँगा वो चान निकल गए और जी जी अर्ग दे देगी अर्ग दे देगी भोजन कर लेगी विचारी कपकी वोकी सुबा से उसने कई खाया यह ब्रत वाले दिन ने सब को बहुत दया आती है बाकी के दिन का चले जाते है अब दया आरी है भाईों को कर दों उसके बात मुण देखा जा उसके बद मुढ़े चलनी में ने तिलग करे ने फिरारती उतारे यह तो सब बात का चट के उपर का इस सारा प्रोशेज बात का पर नीचे तो जो तो तुम पूजन करो तो उस समय भे किताब पढ़ने पड़े और उसमें लिखा ने भाई उनके दया आई तो बेहन के खाना खिलाने के लिए उनने चलनी में आग जला कर दिखा दी तो इतने में बेहन ने अर्ग दिया तो भाभियों खड़ी थी हाँ जोड़ कर कहा जी जी तुमारे भाईयों ने तुमारे लिए वहाँ आग लगाई है और चलनी में मुझ दिखा रहे हैं मत अर्ग दो ये जूटा है अर्ग तुम ये चांद नहीं है भाभी जी जी मानो तो ननन्त को समझाया और प्रेम इतना जादा था भाई बहन का सुनी नहीं अब कथा कर रही है भावियों समझा रही है ननन्त को करवाचोद की कथा में लिखा है आप लोग कहोगे कि सीवरवाला माराज कहां से बोल रहा है तो करवाचोद की कथा में पढ़ लेना भावी ने समझाया मत करो पूजन ये गलत है नहीं मानी तुम तो हमारा आहित चाहती हो कर दिया पूजन अर्ग भी दे दिया जाके भोजन कर लिया सब तरहा से गणेश जी का मान हो गया बरवाद कर दिया भगवानी रोने लगी बिलखने लगी पूछा अब मा के गले लखकर रो रही थी सेठानी के मा बरवाद हो गई ने सब कुछ नश्ट हो गया मा की आँक में आसू थे कलती क्या हुई है कुछ मालू में मुझे लगता है कि पिछले वर्ष जो करवा चोत पर पूजन करी थी तो भाईयों ने आग जला दी थी ये भावियों ने कहा था तो सास बोली तरी भावियों ने तुझे पहले नहीं बताया नहीं मा मैं अर्ग दे रही थी तभी भावियों ने कह दिया था कि ये चांद नहीं तुमारे भाईयों ने तुम्हें भोजन कराने के लिए चलनी में अगनी दिखाई तो बेटी गलती तो तेरी है ना सुवेरे से लेकर साम तक जब हुख की दी आड़ वजे तक हुख की दी नोवजे तक हुख की से तोर तोरी ने छोड़ा छोड़ीके बार वार फ़धि देखे त्वा आया कि नहीं आया । तुम्हें अपमान कर दिया गणेजी का इसल पिछली बार गल्टी हो गई मुझसे वो गल्टी कैसे सुधारू में कैसे गल्टी को सवारू में मट्टी के करवे के साथ में शकर का करवा रखा जाता है ज्यान दीजेगा शकर का करवा जानते हो वो मीठा जो करवा होता है मीठा जो करवा होता है वो कप्रयोग में करा जाता है या तो पहली बार करवा चुद का ब्रत उठाते हैं उस समय पर या फिर उद्यापन के समय पर या फिर कोई गलती हमसे हो गई तो मिठाई का जो शकर का शुगर का जो करवा होता है उसको भरा जाता है कि मेरे से पिछले बरस जो गलती हो गई क्या गलती हो गई भगवान बस उस गलती को सवारने के लिए उसको भर दिया जाता है मिलता है बजार में आपने देखा की नहीं देखा वो पता नहीं पर मार्केट में आता है शकर का करवा है शुगर का करवा बरा जाता है गलती भाईयों ने विकल दी कभी-कभी हमारी सहनव होती कभी-कभी हम हम दूसरे को समझाने के चक्र में अपने तत्व दिखाने के लिए गल्ती कर जाते हैं अपने तत्व दिखाने के 16 संबर का उध्यापन कब होता है प्रदोसकाल में शाम इसमें करने कब बिढ़ जाते हैं दोलिख कि खालोंगी मना नहीं पर समय का भी तो भान करो दुकान खुलने का भी एक समय होता है आड बजे दुकान बंद करने का समय होता है दस बजे कथा का समय होता है दो बजे से पांच बजे तक सबका एक समय होता है कि इतनी बजे से इतनी बजे तक रहेगा उसी तरह हर पूजन का विधान है समय है सुबह रह चार बज़े से लेकर रात्री के चंद राए जब तक आब भूके रहते हो करवा चोथ के दिने फिर जल्दी किस बात की है क्यों इतनी जल्दी है महाँ जाओ महाँ देखके आओ चांद आया कि निया आगर भगवान को दर्शन देना है और तेरे ब्रत में अगर प्रबलता है तो भगवान तो चट के उपर पर याकर खड़ा हो जाएगा तो विश्वास तो रख भरोसा तो रख वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले ज्यादा से ज्यादा लोगों तक्सियर करें ताकि सभी लोग इसका लाव उठा सकें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए स्टी शिवाय नमस्तु के करवाचोत कबरत काई के लिए करते हैं वो पती की लंबी उमर के लिए अच्छे इमानदारी से बोलो तुमारे भूके रेने से पती की लंबी उमर हो जाती क्या अरे बोलो ता सरी है तुमारे भूके रेने से पती की उमर बढ़ेगी शिव महापुरान की कथा कहती है पती की उमर तुमारे भूके रेने से नहीं बढ़ती पती की उम्र तुमारे मीठे बोलने से बढ़ जाती है